तो आपको पेशन को इस तरह से टेबल पर सुपाय के पोजिशन पर लिटा देना है तो मैं आपको यह बताना चाहता हूंगी यह patient नहीं है हमारे staff member है because patient को मैं वीडियो में नहीं ले सकता हूं patient uncomfortable feel करते हैं तो मैं आपको बस position देने के लिए position कैसे देना है वो दिखाने के लिए आपको मैं हमारे staff को सुलाया हूं यहां पे और position इनके उपर देखा जाएगा scanning हम patient का ही करेंगे unnecessary reduction में इनको नहीं देने वाला हूँ तो मैं बस position देने के लिए आपको दिखा रहा हूँ patient को table पे इस तरह से लिटाने के बाद में आपको patient का दोनों हाथ उपर लेना होगा तो सचिन सर आप दोनों हाथ उपर ले लो दोनों हाथ इस तरह से उपर रखना है और table ये दोनों बटन प्रेस करना है इससे table अंदर की तरफ move होगा और फिर इस बटन से laser on करना है आपको laser on होगा table अंदर की तरफ move करना है आपको दो laser यहां पर show हो रहा होगा एक यहां पर और एक यहां पर तो जो गैंडरे के अंदर के side में जो laser है position उससे decide होता है position उससे set होता है बाहर वाले laser पर आपको ध्यान नहीं देना है अंदर वाले laser से आपका position set होता है तो आप chest का scan कर रहे है तो आप chest जहां start होता है means आप chin पे यहां पे laser दे सकते हैं table इस तरह से अंदर की दर move करना है और chin पे जब यह laser आएगा अंदर वाला laser यहां पे stop करना है laser को आपको off करना है laser light off हो गया उसके बाद में इस button से आपको zero set करना है अभी यहां पे display पे आपको कोई number नहीं शो हो रहा है इस button को आप press करेंगे तो यहां zero set हो जाएगा means यह starting location है जहां chin पे हमने laser दिया था यह देख सकते हैं यह starting location है यहां से scan start होगा so radiographers हमारा positioning complete हो चुका है और scan करने के लिए हमें तो मैंने patient का entry यहां पे कर दिया हूँ patient का ID number डालना है आपको patient का name, age, पूरा detail आपको mention करने के बाद में यहां just region पे click करना है और आपको protocol set करना है मैंने protocol select कर लिया उसके बाद accept करना है और फिर आपको यहां पे दो scout show हो रहा है zero मतलब AP और यह दूसरा lateral वाला 90 मतलब lateral वाला आपको confirm करने के बाद में remote पे आपको move का button blink होगा वह button आपको प्रेस करना है table move होगा move होने के बाद में जब remote पे start का button blink होगा तो आपको start पे click करना है प्रेस करना है तो यह first program आ गया उसके बाद में remote आपको वापस से move का button ब्लिंक होगा तो वह प्रेस करना है आपको अब होने के बाद में start का button वापस से ब्लिंक होगा आपको वापस से start करना है तो आप तो अब हमारे दो तो ग्राम आगया है उसके बाद में next रिस करना है आपको planning के लिए आपको brightness करना है और इसको वीश में adjust करना है फिर आपको area कवर करना है कि कहां से कहां तक scan आपको करना है तो इसमें patient scan के लिए time बहुत ज़्यादा ले रहा है तो मैं बताता हूं आपको area कवर करना है lateral topogram में आपको देखना है कि lung end कहां पर हो रहा है तो जहां पर यह lung end हो रहा है उससे थोड़ा से नीचे तक का area cover करने का है हमको मैं scan नीचे से उपर के तरफ में start कर रहा हूं मतलब codocranial feet to head मैं scan start कर रहा हूं कि scan अगर आधे time पर scan सास रूपता भी है और बात में सास फोड़ भी देता है तो भी अच्छा scan आएगा इसके थार करना है firm पर आपको क्लिक करना है कंसों प्रिक करना है जोग्यूख के रखो पेट बिल्कुल नहीं की लिए साप रोख के रखो कि यह कैन्म होता हो यह यहां फिर राएं आपको इस विंडो के करसर रखने हैं और कीबोर से एस एड बटन प्रेस करेंगे तो लंग विंडो में गल गुर्ट हो जाएगा आप लाइब देख सकतें लंग विंडो में इसके कैसा आ रहे हैं तो इसकान में पेशिंट ने ब्रित होड नहीं किया है तो उसके जिसे मुवमेंट आटिफेक्ट बहुत ज़्यादा आया हुए तो मैं पेशिंट को एक और एक्स्प्लेइन कर क्या हूंगा सास अच्छे से रूपने के लिए फिर वापस से स्टार्ट करेंगे मैंने प्रिश्ण को वापफ से इंस्रुक्शन्स देखिया हूं पmount officer explain कर क्या होज भूर मैं तो घ्रिपीट करना होगा het तो यह सेम सीरीज हो जाएगा उसका प्लानिंग भी यहां पर कॉपी वह जाएगा उसके बाद मैं आपको कंफिम करना है वापस से प्रेस्प मुफ का बटन जो है ना रिमोड पर ब्लिंक होगा आपको मुफ का बटन प्रेस करना है यह और इसके बार मिंद्य प्लिंक स्टाट का बट्न ब्लिंक औरी होगा पर स्टाट का बट्न प्रेस करना है और कि स्यान देट हो रहा है कि यहां पर इस आंठ आपको सर्थ हो रहा है इस विइनलों के अब करशयर रखेंगे और एस उल्दागगे कि बूट पर तो यह सब्सक्राइब करने के बाद आप इमेजबुक्स पर आएंगे तो पिशन के नाम पर क्लिक करना है यहां पर उसके सारे स्कैन्स होगी जितने करने स्कैन ऋह सब्सक्राइब के अबमेच नहीं किया तो ये सेकेंड इतिक मेडिया शनम फिर थिके मनधाशय शुर्ण फिर thin medias numb फिर उसके बाद में thin lung तो यह scan आपको show होंगे और इसके बाद में आपको film बनाना होगा So radiographers, this was the complete scanning process of HRCT chest plane scan Hopefully video आपको अच्छा लगा होगा और आपको समझ बनाया होगा अगर आपको radiology related किसी और topic पे भी video चाहिए तो आप मझे comment box में suggest कर सकते हैं मैं उस पे video बनाने की पूरी खोशिश करूँगा Thank you so much, thank you for watching